हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी टीचर अनुश्री। आज की तारीख है 20 अक्टूबर 2020 और आज का दिन है मंगलवार। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Hindi. तो आप सब लोग अपना Hindi का बुक निकालें। तो आज हम लोग पढ़ेंगे एक ही मात्रा। तो आप सब लोगों को याद होगा, हमने हमारे पहले वाले पाठ में पढ़ा था एक ही मात्रा, लेकिन ये एक मात्रा है, है ना? ठीक है, आप लोग इसे ध्यान से पढ़े और इन, इसका कंपैरिजन अच्छे से समझ ले, है ना। यहाँ पे इन अक्षरों को एक ही इस मात्रा के साथ जोड़ा गया था, है ना। जिस तरीके से फिर ये शब्द बने थे, देखिए के, है ना। तो यहाँ पे आ, मात्रा, इस मात्रा को अक्षरों के साथ जोड़ा गया था, ये एक मात्रा थी। तो अभी है ना एक ही मात्रा, तो ये डबल मात्रा है, है ना। तो हम इस ए को इस मात्रा के साथ जोड़ रहे हैं, ठीक है। मतलब कि अब हम क्या कर रहे हैं, जैसे कि एक एग्जाम्पल हम देखते हैं। देखिए ये है क, तो हमने कल हमारे हमारे पहले वाले पाठ में क को इस मात्रा के साथ जोड़ा था और अभी हम क को इस मात्रा के साथ जोड़ रहे हैं, तो ये क है ना, क, ठीक है। तो आप लोग इसका कंपैरिजन अच्छे से समझ लें, ठीक है। तो देखिए ये है, आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी ये वाली मात्रा, ठीक है। तो देखिए अभी नीचे आप लोगों को क्या नजर आ रहा है, नीचे अक्षर दिए गए हैं और जिसको इस मात्रा के साथ जोड़ा गया है। तो उसका उच्चारण हमें कैसे करना है, है ना, उसके साउंड कैसे निकलेगा जब हम इसे मात्रा के साथ जोड़ के बोलेंगे, है ना। तो आप लोगों को इन सब चीज़ों को ध्यान से सुनना है और मेरे साथ इसे दोहराना है, ठीक है। चलिए फिर शुरुआत करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क को इस मात्रा के साथ जोड़ा गया है, तो ये अक्षर बना है क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, ठीक है। ध्यान से सुने और मेरे साथ दोहराए, ओके। ठ, ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, द। ध्यान से सुने, ओके। ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, है, ठीक है। तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया। तो देखिए नीचे हम इस मात्रा को कैसे अक्षरों के साथ जोड़ना है और शब्द कैसे बनाने हैं, ठीक है। जब हम इस मात्रा को अक्षरों के साथ जोड़ते हैं और शब्द कैसे बनते हैं उसे हम थोड़ा सा अभी देखेंगे, ओके। आओ पढ़े। तो देखिए नीचे कौन सा चित्र नजर आ रहा है, फुट, है ना, पैर का चित्र है। तो देखिए प को इस मात्रा के साथ जोड़ा गया है, है ना। तो प्ल प्लस प्लस मात्रा प्लस र इक्वल टू पैर, ठीक है। तो यहाँ पे प को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, ओके। तो नीचे आपको कौन सा चित्र नजर आ रहा है, बैग, है ना? थैला, थैले को इंग्लिश में बोला जाता है बैग। तो यहाँ पे थ को मात्रा के साथ जोड़ा गया है। तो ये शब्द बना है है ना? थ प्लस मात्रा प्लस ला इक्वल टू थैला, बैग, ओके, थैला थैला, ठीक है। हम इसे कैसे पढ़ रहे हैं? मेरे साथ इसे दोहराए बार बार, थैला थैला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है सैनिक। सैनिक मतलब सैनिक को इंग्लिश में क्या बोला जाता है? सोल्जर, वेरी गुड। तो यहाँ पे स को मात्रा के साथ जोड़ा गया है है ना? तो ये शब्द बना है सैनिक, है ना? सैनिक, ठीक है। स प्लस मात्रा प्लस नी प्लस क इक्वल टू सैनिक। नीचे है तैराक, स्विमर, एक लड़का है जो स्विमिंग कर रहा, कर रहा है है ना? तो देखिए त को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, त प्लस मात्रा प्लस रा प्लस क इक्वल टू तैराक, ठीक है। तो अभी जब जब हम मात्रा के साथ इन शब्दों को मात्रा के साथ जोड़ते हैं तो कुछ शब्द बनते हैं, है ना? तो यहाँ पे कुछ और शब्द हमें दिए गए हैं। मैं इसे पढ़ने वाली हूँ, आप सब लोगों को इसे मेरे साथ दोहराना है और इसका प्रोनाउंसिएशन हम कैसे कर रहे हैं, है ना? इसका साउंड कैसे निकल रहा है आप सबको ध्यान से सुनना है, है ना? मैं इसे कैसे पढ़ रही हूँ, ओके। तो देखिए, आओ अभ्यास करें। नयन, पैर, बैर, थैला, सैर। मैं इसे फिर से दोहराऊंगी, ओके। नयन, तो यहाँ पे न को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, ठीक है। पैर, बैर, थैला, सैर, नैया, मई, मैया, भैया, हैरा, हैरान, मैदान, पैदल, कैमरा, तैराक, बैलगाड़ी, कैदखाना, नैनीताल। तो यहाँ पे अगर आप अच्छे से ऑब्जर्व करोगे, है ना, ठीक तरीके से देखोगे तो हर एक शब्द में एक एक अक्षर को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, तो ये शब्द बने हैं ना। जैसे कि नैनीताल में न को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, कैदखाना में क को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, ठीक है। तो अब जब हम इन अक्षरों को मात्रा के साथ जोड़ते हैं तो ये शब्द बनते हैं और इन शब्दों को मिला के कुछ अक्षर, सॉरी, कुछ लाइंस तैयार होती है, है ना, कुछ वाक्य तैयार होते हैं, उसे हम अभी देखेंगे, ठीक है। आओ पढ़े। तो देखिए एक लड़की है जो पैसे ले रही है, है ना। पैसे को इंग्लिश में क्या बोला जाता है? मनी। तो देखिए यहाँ पे कैसे लाइन तैयार हो रही है, मैया पैसे, मैया से पैसे ले। तो यहाँ पे म को मात्रा के साथ जोड़ा गया है और प को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, है ना। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमने हमारे जो पहले पार्ट में पढ़ा था, स को भी एक मात्रा के साथ, सिंगल मात्रा के साथ जोड़ा गया है और ल को सिंगल मात्रा, एक मात्रा के साथ जोड़ा गया है। और अभी हम जो पढ़ रहे हैं ये है ए को इस मात्रा के साथ जोड़, जोड़, जोड़ा जा रहा है, है ना, ठीक है। तो अभी देखिए म को मात्रा के साथ जोड़ा गया है और प को मात्रा के साथ जोड़ा गया है। तो ये कैसे लाइन तैयार हो रही है, मैया से पैसे ले, ठीक है। मैं इसे फिर से दोहरा रही हूँ, इसे ध्यान से सुने, मैया से पैसे ले, ठीक है। अभी नीचे है मैदान जाकर खेल। कुछ बच्चे हैं जो ग्राउंड में खेल रहे हैं, है ना? मैदान को इंग्लिश में बोला जाता है ग्राउंड, है ना? ठीक है तो यहाँ पे म को मात्रा के साथ जोड़ा गया है है ना? तो ये कैसे लाइन तैयार हुई है? मैदान जाकर खेल, मैदान जाकर खेल, ठीक है। अभी नीचे है ऐरावत पर राजा बैठा है तो यहाँ पे ब को मात्रा के साथ जोड़ा गया है है ना? डबल मात्रा और ह को डबल मात्रा के साथ जोड़ा गया है। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऐरावत इस शब्द के लिए ए को एक मात्रा के साथ जोड़ा गया है है ना? तो देखिए, ऐरावत पर राजा बैठा, बै, बैठा है, ठीक है? यहाँ पे ब को मात्रा के साथ जोड़ा गया है और ह को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, ठीक है? तो अभी नीचे देखेंगे, कैलाश नैनीताल घूमने गया है है ना? तो कैलाश तो यहाँ पे क को मात्रा के साथ जोड़ा गया है, नैनीताल न को मात्रा के साथ जोड़ा गया है और ह को मात्रा के साथ जोड़ा गया है। तो ये लाइन कैसे बन रही है, ये वाक्य कैसे तैयार हो रहा है? कैलाश नैनीताल घूमने गया है, ठीक है। तो इन सारे वाक्यों को, इन सारे अक्षरों को, है ना, आप और भी कुछ अक्षर ले, और भी कुछ शब्द तैयार कर सकते हैं। इन अक्षरों को इस मात्रा के साथ जोड़ें और अपने हिसाब से और भी कुछ शब्द बनाएं, तो आपको अच्छे से इसका पाठांतरण भी हो जाएगा और इन शब्दों को कैसे पढ़ना है, है ना, कैसे लिखना है, ये सब आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आज हमने हमारे पाठ में जो नए कुछ शब्द पढ़े हैं उसके हमें नीचे इंग्लिश में अर्थ दिए गए हैं, है ना, उन शब्दों के अर्थ हमें नीचे दिए गए हैं। वो मीनिंग्स मैं पढ़ने वाली हूँ, आप सब लोगों को ध्यान से सुनना है और मेरे साथ इसे दोहराना है, ठीक है। आइए फिर शुरुआत करते हैं। तो हमारा पहला शब्द है नयन। तो नयन मतलब आंखें, तो क्या बोला जाता है इंग्लिश में? आई। बैल बुल, सैनिक सोल्जर, सब लोगों को पता है, है ना। तैराक स्विमर, मैंने अभी आप लोगों को बताया था। हैरान सरप्राइज, भैया ब्रदर, मैया मदर, मैदान ग्राउंड, है ना। ऊपर हम लोगों ने देखा था बच्चे हैं जो मैदान में खेल रहे हैं, है ना। नैया बोट, पैर फुट, सैर आउटिंग, थैला बैग, सब लोगों को पता है, है ना। हमने यहाँ पे पढ़ा था थैला, ठीक है, थ को मात्रा के साथ जोड़ा गया था जिसमें वो होता है बैग। बैर हेट एनिमिटी, पैसा मनी, पैदल पेडेस्ट्रियन, ठीक है, पेडेस्ट्रियन, कैदखाना जेल, कैमरा कैमरा, बैलगाड़ी ऑक्स कार्ड। वेरी गुड। तो इन सारे शब्दों के अर्थों को आप लोगों को लिखना है, पढ़ना है और इसका अच्छे से पाठांतरण करना है ताकि आप सब लोगों को ये सारे शब्द क्लियर हो जाए, ठीक है। फिर मिलेंगे, bye, take care, thank you.